हाँ जी, very very good evening. FM की भी क्लास है, बस मैं management account के लिए ना थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि क्या क्या सिलेबस है नहीं है। पंद्रह सात पंद्रह पे स्टार्ट होगा, दस मिनट की चीजें हैं और कब कब कैसे कैसे क्लासेस होंगी वो सारी चीजें एक बार मैं क्लियरिटी कर दूं, ठीक है। बिल्कुल एफएम की क्लास सात पंद्रह पे होंगी आपकी। तो देखो सबसे पहले हमारा जो मेन है कि सर management account, ठीक है, आपका सेमेस्टर नंबर फाइव में दैट इज bcom ऑनर्स ये टॉपिक है। और management account ना हर जगह सेम ही होता है, चाहे bcom ऑनर्स हो चाहे bcom प्रोग्राम हो, किसी का भी हो। फिलहाल हम इसकी बात कर रहे हैं। आज हम जो डिस्कस करेंगे हम सिलेबस डिस्कस करेंगे, क्या सिलेबस है हमारा, ठीक है ना, ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे। देखो हालांकि ना du के अंदर होता क्या है कि du वालों का जो सिलेबस देने का क्राइटेरिया होता है वो मिक्स करके देते हैं। फिर मैं उसको क्या करता हूँ, या बुक के अंदर आप देखोगे उसको चैप्टर वाइज क्रिएट कर देते हैं। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि हमारे कितने चैप्टर हैं और क्या सिलेबस है। कुछ बच्चे du का सिलेबस भी देखते हैं तो वहां कंफ्यूज हो जाते हैं। और जिन बच्चों ने एफएम मैनेजमेंट ले रखा है उनको तो बोलूंगा आपने बहुत अच्छा डिसीजन लिया मैनेजमेंट लेके, क्योंकि आगे चल के फर्दर कॉमर्स में जब कभी भी आप स्टडी करोगे तो आपको management account पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा, चाहे एमबीए हो, एमकॉम हो, सीए हो, सीएमए हो, कोई भी कोर्स ले लो कॉमर्स फील्ड से रिलेटेड, तो you have to read management account, आपको पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। तो अब इसके अंदर क्या सिलेबस है सर एक बार देख लेते हैं। सर du कहता है कि हमारे जो सिलेबस है ना कुछ इस तरीके से है। du ने इसको चार यूनिट में, होपफुली आपको यूनिट दिख रहा हो, du ने इसको चार यूनिट में डिवाइड कर दिया, यूनिट पांच यूनिट, क्योंकि पांच ही यूनिट होते हैं आपने किसी भी चैप्टर में पढ़ा हो। तो यूनिट थ्री और यूनिट फोर और हेयर यूनिट फाइव। जो फर्स्ट यूनिट है ना दैट इज आपका थ्योरी का है, प्योरली थ्योरी। तो इसका मतलब सर management account के अंदर थ्योरी का एक क्वेश्चन पूरा आने वाला है, दैट इज फिफ्टीन मार्क्स का। इस बात का ध्यान रखिएगा। एक क्वेश्चन हमारा पूरा आएगा, वो कितने का होगा हमारा पंद्रह नंबर का। तो यूनिट नंबर वन में ये रखा गया है। तो इसमें थ्योरी को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। बाकी सारे चैप्टर में क्या होता है, यूनिट वन में ना कुछ थ्योरी कुछ प्रैक्टिकल, यहाँ प्योरली थ्योरी की बात की गई है।
यूनिट टू में सिर्फ और सिर्फ एक चैप्टर रखा गया है, दैट इज मार्जिनल कॉस्टिंग। जो रखा गया है सिर्फ और सिर्फ क्या रखा गया है, मार्जिनल। अब मैं इसके अंदर बात कर लेता हूँ मार्जिनल के अंदर क्या-क्या चैप्टर है। दो चैप्टर को मिला के बनाया गया है बेसिकली ना यूनिट नंबर टू। हालांकि देख रहा है यूनिट वन, तो मार्जिनल को दो, एक है कॉस्ट प्रॉफिट वॉल्यूम एनालिसिस और एक है हमारा marginal and absorption costing and variable costing. ये तो बेसिकली, और ये सब जो दे रहे हैं ना कि ग्राफिकल अप्रोच, तो इसके अंदर के कंपोनेंट्स हैं ये सारे। तो आपने जो यूनिट नंबर टू की बात करें तो दो ही चैप्टर पढ़ना है आपको, एक पीवीआर प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो होता है और एक पढ़ना होता है हमें क्या सर, एक हमें पढ़ना होता है एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। ये यूनिट नंबर टू। कितने चैप्टर हो गए सर, तीन। पहला चैप्टर किसका हो गया, थ्योरी का। सेकंड चैप्टर कौन सा हो गया, पीवीआर और ये, तो ये कितने यूनिट के हो गए, ये भी पंद्रह नंबर का। तो आपने पहले एक स्ट्रेटेजी बनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप बिल्कुल परेशान ना हो कि हमारे क्या-क्या चैप्टर आएंगे सर, कैसे करना है नहीं करना। मैं एक पूरा एक सिनेरियो बता देता हूँ ताकि आप पढ़ोगे ना तो आपको पता लगेगा कि कितना छोटा कंटेंट है इसका और सिंपल तरीके से हो जाता है। तीसरा यूनिट है budgetary control and standard costing, budgetary control and standard costing. तो सर ये भी पंद्रह नंबर का पूछा जाएगा, लेकिन कई बार हर कोई डिफाइन होता है ये चैप्टर इतने का है। तो देखो पहला यूनिट ना पंद्रह नंबर का आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता, लेकिन हाँ ये जो फोर्थ यूनिट है काफी इंपॉर्टेंट यूनिट बोलूंगा, इसमें से लगभग लगभग बीस से लेके पच्चीस नंबर के सवाल पूछे जाते हैं, कहीं कहीं यूनिट में वो एडजस्टमेंट लगा देते हैं। तो ये यूनिट सबसे इंपॉर्टेंट, और इसके अंदर जो एक स्टैंडर्ड कॉस्टिंग देख रहे हो ये थोड़ा सा लेंदी और टिपिकल भी आपका होता है, जो कि आपके कॉलेज वगैरह में अगर स्टार्ट हो गया हो तो वो लगेगा। बाकी बजटरी कंट्रोल बहुत इजी है, आपने कैश मैनेजमेंट करा है ना तो काफी सारा कैश मैनेजमेंट का हिस्सा भी बजटरी कंट्रोल के अंदर आ जाता है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं लास्ट यूनिट है रेलेवेंट कॉस्टिंग, बिल्कुल छोटा सा चैप्टर है, थ्योरेटिकल, मेरे ख्याल ये एक से डेढ़ घंटे का चैप्टर है। तो अल्टीमेटली हम चैप्टर में डिवाइड करें इसको तो एक थ्योरी का हो गया, एक हो गया मार्जिनल कॉस्टिंग, एक हो गया आपका प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो, एक हो गया स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, एक हो गया बजटरी कंट्रोल, और एक डिसीजन मेकिंग है, जो कि हमारा ना डिसीजन मेकिंग किसमें आ जाता है sir, decision making, decision making, dividend decision making, financial management, decision making हमारा इसी का पार्ट होगा, ये इसी का पार्ट होता है डिसीजन मेकिंग ना, यूनिट नंबर थ्री का। तो टू और थ्री में डिसीजन मेकिंग, मैं ये बताना ही भूल गया, ये दिमाग से स्किप हो गया, यहाँ पे आ गए। एक डिसीजन मेकिंग है, तो ये है। ओवरऑल हम इस चैप्टर को अगर डिफाइन करें ना तो हम सिर्फ सात चैप्टर पढ़ने वाले हैं, सिर्फ सेवन चैप्टर जो है हम पढ़ेंगे ओवरऑल। देखो तो ये चैप्टर है, मैंने इसको थोड़ा सिंप्लिसिटी, बहुत सारा जो गिवन है उसको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट में कवर कर लिया, सिर्फ हम सात चैप्टर पढ़ने वाले हैं।
कौन कौन से चैप्टर है सर? पहला चैप्टर आपका थ्योरेटिकल है, ये चैप्टर हमारा थ्योरी का है, ठीक है। और बजट एंड बजटरी कंट्रोल और स्टैंडर्ड, ये यूनिट नंबर आपका टू, वैसे उसमें बुक में फोर दे रखा है आपके, लेकिन मैं इसे मान लो यूनिट नंबर टू के अंदर कंसीडर कर लेता हूँ फॉर एग्जांपल, ठीक है। यूनिट टू मान लो, थ्री मान लो, इस दोनों में से हम मान लेते हैं कि सर बीस से लेके पच्चीस या पंद्रह से लेके पच्चीस नंबर के सवाल पूछे जा सकते हैं, तो काफी इंपॉर्टेंट है सर। इसके अंदर से फिफ्टीन मार्क्स का और प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो, ये दो जो चैप्टर दिख रहे हैं ना, इसमें से भी पंद्रह नंबर के सवाल पूछे जाएंगे और इसमें से भी पंद्रह नंबर के सवाल पूछे जाएंगे। ये हालांकि एक ही है, लेकिन कई बार दोनों में से। और सर अब एक कंफ्यूजन हो सकती है बच्चों को, सर पंद्रह इसमें पंद्रह इसमें, तो ऐसा तो तीस का हो गया। मैं और वाले पॉइंट को भी लेके बता रहा हूं क्योंकि पंद्रह का ही आता है, कई बार ये आ जाता है, इसके ऑप्शन में ये आ जाता है, ऐसे करके मैं बता रहा हूं, ठीक है। इसके बाद सर डिसीजन मेकिंग अलग से क्वेश्चन आएगा, सेपरेट क्वेश्चन आने वाला है इसका, और ये तो एक वन आवर का चैप्टर है। तो सर हमारे पास चार सब्जेक्ट है, चार सब्जेक्ट को कैसे कैसे पढ़ना है। देखो फाइनेंशियल मैनेजमेंट की मैं सारी क्लासेस लाइव दे रहा हूँ। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग बहुत छोटा चैप्टर है, बुक के भी सारे क्वेश्चंस कर दिए हैं मैंने, टेन ईयर के भी सारे क्वेश्चंस कर दिए हैं। तो किस किस के बुक के सारे क्वेश्चंस हो चुके हैं टेन ईयर का, जो कि आपको सेल्फ कर लेना चाहिए, मैं बता देता हूँ। एक बजटरी कंट्रोल आपको खुद करना है, वीडियोस में सारा अरेंज है। बुक कौन सा लगने वाला है सर इसके लिए, बुक आपका एम एन अरोड़ा, ठीक है ना। इसकी पूरी क्लासेस प्रॉपर बना दी गई है। और ये बजटरी कंट्रोल नहीं होगा तो मैं कंटेंट चेक करवा लूंगा, बजटरी कंट्रोल पूरा खत्म है। और प्लस इसके अंदर टेन ईयर के भी क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको, टेन ईयर वाले भी मैं डाल दूंगा उसमें क्वेश्चन, ठीक है ना। इसके बाद आपको एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग बहुत सिंपल सा चैप्टर है जिसपे मैं सर्कल लगा रहा हूं, ये आपने इसके लाइव नहीं, इसके रिकॉर्डेड क्लासेस आपको प्रोवाइड होंगे। और इसके अंदर भी मैंने टेन ईयर बना दिया है वीडियो, और टेन ईयर आप इसमें से कर लेंगे। ये आपका ये ये भी मैंने टेन ईयर बना दिया है, और टेन ईयर प्लस में आपके बुक के सारे ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन, हाँ बुक से जो क्वेश्चन आपके डाउट में आएंगे डेफिनेटली मैं लूंगा सर्कल। इसके बाद एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये चैप्टर, ये जिसपे सर्कल लगाया है दो चार पांच और सात, ये आप अभी सेल्फ स्टार्ट करें, पढ़ना स्टार्ट करेंगे। मैं लाइव क्लास में पूरा डिटेल में लेके चलूंगा। एक थोड़ा सा ये बच्चों को दिक्कत देता है स्टैंडर्ड और एक डिसीजन मेकिंग, दो चैप्टर है, ठीक है। हमारे एग्जाम दिसंबर में, आप समझिएगा, लेकिन मैं लाइव जब क्लास लेता हूं तो उसमें पढ़ाने का मेरा क्या तरीका रहता है कि वही चैप्टर मैं पहले पढ़ाता हूं जो कि आपको इजीली समझ में आ जाए। लेकिन मैं अब आपको बताता जाऊंगा कौन सा चैप्टर। सबसे पहले आपको जो चैप्टर करना है ना स्टार्टिंग, वो चैप्टर नंबर फाइव करिए। आप सेल्फ कर रहे हो, चाहे जैसे भी जो भी बच्चा जैसे भी पढ़ रहा हो, मैं कहूंगा सबसे पहले आपको प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो, क्योंकि इसका रिलेशन ना सभी चैप्टर में कहीं ना कहीं आता है, तो पहले आपने ये खत्म करना है। क्लास की टाइमिंग सर। <clears throat> क्लास की टाइमिंग आपकी रहने वाली है इसकी कब रहने वाली है, क्योंकि ना आपकी छह से सात भी ना एमडब्ल्यूएफ में दो दो क्लासेस हो रही थी, तो इसलिए तो क्लास की टाइमिंग मैं इसका फिक्स कर देता हूँ, मैं रिकॉर्ड भी कर दूंगा और लाइव भी ले लूंगा। अभी फिलहाल मैं इसकी टाइमिंग रख देता हूँ। आप जितने ही बच्चे भी लाइव हैं, cost volume profit analysis ten year, हाँ टेन ईयर में ना मैनेजमेंट डिसीजन के अंदर होगा, मैं एक बार ना टेन ईयर का भी लगा दूंगा। एक बड़ी दिक्कत आती है बच्चों को इसमें कि सर टेन ईयर में आपने जो चैप्टर बताया ये तो मिल ही नहीं रहा, मेरे पास अभी एग्जैक्टली टेन ईयर नहीं है किस नाम से, तो अगली एक और वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं बता दूंगा कि टेन ईयर में भैया ये चैप्टर वो कंपैरिजन हो जाएगा जिससे आपको समझ में आ जाएगा। उसके अंदर शायद डिसीजन मेकिंग के अंदर ही डाला हुआ है जहां तक मुझे याद है, अब मुझे देखना पड़ेगा एक बार टेन ईयर, ठीक है ना। तो इसकी क्लास की टाइमिंग क्या रखें, क्या रखें, क्योंकि आपका मेन है कि मैं अगर पांच बजे क्लासेस रखता हूं तो कुछ बच्चों की मैथ्स की क्लास है, कुछ बच्चों की मैथ्स की क्लास चल रही है। और फिर एक बार मुझे बताना आप टाइम टेबल में मैथ्स की क्लास कौन कौन से दिन होती है आपकी, जो बच्चे यहाँ पे क्लासेस ले रहे हैं मैथ्स की क्लास बचाइए कमेंट में कौन कौन से दिन होती है, एमडब्ल्यूएफ है, टीटीएस है, जो बच्चे ले रहे हैं क्लास। बिल्कुल मैंने जो कंटेंट में रखा ना इन्हीं टॉपिक के नाम से रखा है, नहीं भी होगा तो मैं आज ही अरेंज कर दूंगा उसको। मैथ्स का बताइए किस किस दिन होती है आपकी क्लास, जो बच्चे मैथ्स भी पढ़ रहे होंगे। सॉरी आपके पास तो सेमेस्टर चार मेरे दिमाग से निकल गया, सेमेस्टर चार में था मैथ्स आपका। मैथ्स स्टैट्स की बात करते हैं तो स्टैट्स की क्लास ले रहे होंगे, स्टैट्स कोई ले रहा है आप में से बताओ स्टैट्स? एमडब्ल्यूएफ पांच बजे है ना, उस टाइम टेबल को मैं थोड़ा चेंज करा दूंगा, उस टाइम टेबल को मैं ले जाऊंगा टीटीएस में, ताकि ना एक दिन में दो क्लासेस ना पड़ जाए, क्योंकि एमडब्ल्यूएफ में भी स्टेट्स ले रहे हो उसके बाद भी हो रहा है, तो उस क्लास को मैं एक बार मैनेज करके टीटीएस करा दूंगा। और आपको जो टाइमिंग मैं दे पाऊंगा वो दे पाऊंगा, या फिर मैं अपनी क्लास टीटीएस कर दूंगा, ठीक है ना, मैं अपनी क्लास को टीटीएस कर दूंगा, जो हमारी एफएम वाली क्लास है उसको टीटीएस फिक्स कर देंगे। और एमडब्ल्यूएफ में मैं आपकी क्लास जो रखूंगा इसकी छह बजे, एमडब्ल्यूएफ छह बजे। अब सर मुझे नहीं लगता कि वीक में अगर ये चैप्टर्स आप अभी करोगे, पहले आप ये चैप्टर खत्म कर लो एमडब्ल्यूएफ में, तो मैं नेक्स्ट वीक से, नेक्स्ट वीक से जो मंडे से है, मैं धीरे धीरे बहुत स्लो में आपका जो ये वाला चैप्टर है ना, कौन सा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, बहुत स्लो में और आराम से मैं रिकॉर्ड करता रहूंगा, एक एक क्वेश्चन एक एक टॉपिक करते रहेंगे, क्योंकि हमारे पास इनफ टाइम है। मेरे को सारा सिलेबस आपने खुद करना है इसमें बहुत सारा पार्ट, तो इसी वजह से मैं ये वाला चैप्टर चाहता हूं कि बच्चों को बहुत अच्छे से करा दूं, क्योंकि ये वाला चैप्टर ना बहुत बच्चों का एक ना डाउट दिक्कत का पॉइंट रहता है बना हुआ, इसलिए मैं चाहता हूं कि ये वाला चैप्टर मैं बहुत अच्छे से करा दूं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मैंने इंट्रोडक्शन दे दिया भाई सिलेबस के अंदर, और टेन ईयर का भी मैं कल ही वीडियो बना दूंगा, टेन ईयर के अंदर क्या क्या टॉपिक्स है। क्लियर है?